Indian Premier League 2023 match number second और third, Punjab Kings versus Kolkata Knight Riders, Lucknow Super Giants versus Delhi Capitals. दोस्तों, आज की इस वीडियो में चर्चा करेंगे इन दोनों ही मैचेस के बारे में। कौन से वो प्लेयर्स होंगे जिनको कि आप अपनी dream11 team में पिक कर सकते हैं। बेट 365 की ओड्स मार्केट किस तरफ इशारा करती है, कौन सी टीम आज के इन दोनों मुकाबलों में जीत हासिल कर सकती है, इन सभी बातों के ऊपर चर्चा करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देरी किए आज की ये वीडियो। सबसे पहले बात करेंगे ipl 2023 में खेला जाने वाले दूसरे मुकाबले के बारे में, जो कि खेला जाएगा भैया punjab kings और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच। ये मुकाबला मोहाली में खेला जाएगा आज दोपहर साढ़े तीन बजे से। दोनों ही टीम्स की परफॉर्मेंस पिछले सीज़न में कुछ खास अच्छी नहीं रही थी और दोनों ही टीम्स ने इस सीज़न के अंदर कोचिंग डिपार्टमेंट में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस किए हैं। kkr ने तो अपनी टीम का कैप्टन भी बदल दिया है। बात करें प्रोबेबल प्लेइंग 11 की कि भैया क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11 दोनों ही टीम्स की तरफ से। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इस साल से ipl में एक नया नियम लागू हो चुका है कि भैया टीम्स जो हैं टॉस के बाद अपनी प्लेइंग 11 डिसाइड कर सकती हैं। तो क्रिक इन्फो के ऊपर भी आपको दो प्लेइंग 11 देखने को मिलेंगी हर एक टीम की। एक होती है भैया अगर कोई टीम पहले बैटिंग करती है और दूसरी पॉसिबल प्लेइंग 11 होती है कि अगर वो पर्टिकुलर टीम पहले बॉलिंग करती है। तो चलिए पहले नज़र डालते हैं punjab kings की पॉसिबल प्लेइंग 11 की तरफ। अगर ये पहले बैटिंग करती हैं तो ओपनिंग पे आपको नज़र आ सकते हैं कैप्टन शिखर धवन के साथ साथ प्रभ सिमरन सिंह। वन डाउन आ सकते हैं श्रीलंका के प्लेयर भानुका राजपक्षे। चौथे नंबर पे wicket keeper batsman Jitesh Sharma, पाँचवें नंबर पे सिकंदर रजा, छठे नंबर पे शाहरुख खान, सातवें नंबर पे सैम करन, आठवें नंबर पे ऋषि धवन, नौवें नंबर पे हरप्रीत बरार, दसवें नंबर पे राहुल चहर और ग्यारहवें नंबर पे अर्शदीप सिंह। बात करें अगर पंजाब की टीम पहले बॉलिंग पे आती है तब उनकी पॉसिबल प्लेइंग 11 क्या हो सकती है, तो इस केस में आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं शिखर धवन के साथ साथ प्रभ सिमरन सिंह। वन डाउन आ सकते हैं विकेट कीपर जितेश शर्मा, चौथे नंबर पे सिकंदर रजा, पाँचवें नंबर पे शाहरुख खान, छठे नंबर पे सैम करन, सातवें नंबर पे ऋषि धवन, आठवें नंबर पे हरप्रीत बरार, नौवें नंबर पे राहुल चहर, दसवें नंबर पे नथन एलिस और ग्यारहवें नंबर पे अर्शदीप सिंह।
बात करें वहीं कोलकाता की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में, दोनों ही कंडीशंस के अंदर अगर kkr की टीम पहले बैटिंग पे आती है उस केस में आपको ओपनिंग पे नज़र आ सकते हैं नारायण जगदीशन के साथ साथ अफगानिस्तान के wicket keeper batsman Rahmanullah Gurbaz, one down आ सकते हैं वेंकटेश अय्यर, चौथे नंबर पे newly appointed captain Nitish Rana, पाँचवें नंबर पे रिंकू सिंह, छठे नंबर पे आंद्रे रसल, सातवें नंबर पे सुनील नारायण, आठवें नंबर पे शार्दुल ठाकुर, नौवें नंबर पे लॉकी फर्ग्यूसन, दसवें नंबर पे उमेश यादव और ग्यारहवें नंबर पे वरुण चक्रवर्ती या फिर सुयश शर्मा में से कोई एक। अगर kkr की टीम पहले बॉलिंग पे आती है तब उनकी पॉसिबल प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है, इस केस में आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं wicket keeper batsman Narayan Jagadeesan के साथ साथ वेंकटेश अय्यर। वन डाउन आ सकते हैं कैप्टन नीतीश राणा, चौथे नंबर पे रिंकू सिंह, पाँचवें नंबर पे मनदीप सिंह, छठे नंबर पे आंद्रे रसल, सातवें नंबर पे शार्दुल ठाकुर, आठवें नंबर पे सुनील नारायण, नौवें नंबर पे लॉकी फर्ग्यूसन, दसवें नंबर पे उमेश यादव और ग्यारहवें नंबर पे वरुण चक्रवर्ती या फिर सुयश शर्मा में से कोई एक। तो ये तो हो गई भैया दोनों ही टीम्स की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन की बात। वहीं नज़र डालें प्लेयर परफॉर्मेंस चार्ट की तरफ, जो कि ipl में हमें देखने को मिलता ही मिलता है बेट 365 की तरफ से, क्योंकि दुनिया की सबसे महंगी लीग्स में ipl शुमार है। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले नज़र आ जाते हैं भैया अर्शदीप सिंह, जिनको कि आप अपनी टीम में पिक कर सकते हैं। मैथ्यू शॉर्ट, हालांकि चांसेस काफ़ी कम है इनके खेलने के, क्योंकि मोहाली के अंदर मैच है और मोहाली में पेसर्स को मदद मिलती है और मैथ्यू शॉर्ट एक ऑलराउंडर है जो कि ओपनिंग पे आते हैं और I guess कि स्पिन बॉलिंग भी करते हैं। सैम करन इस मैच में खेलेंगे ही खेलेंगे अगर वो अवेलेबल हैं तो। शिखर धवन को आप अपनी टीम में पिक कर सकते हैं, आंद्रे रसल को आप अपनी टीम में पिक करें, लॉकी फर्ग्यूसन इनको आप ट्राई कर सकते हैं अगर ये मैच खेल जाते हैं तो। नीतीश राणा को कर सकते हैं आप अपनी टीम से अवॉइड। रहमानुल्लाह गुरबाज की जगह आप punjab kings के विकेट कीपर बैट्समैन के साथ जा सकते हैं अगर वो ऊपर आते हैं बैटिंग करने के लिए तो, जिसका कि आपको टॉस के बाद कंफर्मेशन मिल ही जाएगा। शार्दुल ठाकुर को भी आप अपनी टीम में पिक कर सकते हैं। वजह उसकी ये है कि भैया ये विकेट तो ले सकते हैं ही, साथ ही साथ अगर इनकी बैटिंग आ जाती है तो ये बैटिंग से भी कुछ एक पॉइंट्स दे सकते हैं। तो ये तो हो जाती है ओवरऑल प्लेयर परफॉर्मेंस की बात। बात करें अब बैट्समैन और बॉलर्स की पर्टिकुलर टीम के बारे में, तो punjab kings की टीम की तरफ से आप शिखर धवन को अपनी टीम में पिक कर सकते हैं। मैथ्यू शॉर्ट अगर खेलते हैं तो इनको आप कंसिडर कर सकते हैं specially in grand league. Bhanuka Rajapaksa, इनका देखना पड़ेगा कि भैया ये खेलते हैं, अगर खेलते हैं तो कौन से नंबर पे आते हैं बैटिंग करने के लिए। सैम करन को आप अपनी टीम में पिक कर सकते हैं, सिकंदर रज़ा को भी आप अपनी टीम में पिक कर सकते हैं अगर ये मैच खेल जाते हैं तो।
वहीं बात करें यहाँ से kkr के बैट्समैन की, तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाते हैं मनदीप सिंह, जो कि आई गेस मिडल ऑर्डर में आने वाले हैं बैटिंग करने के लिए। इनको कर सकते हैं भैया आप अपनी टीम से avoid, specially in small league अगर ऐसा होता है तो। रहमानुल्लाह गुरबाज की जगह आप अपनी टीम में पिक कर सकते हैं भैया वेंकटेश अय्यर, नीतीश राणा, इनको कर सकते हैं आप अपनी टीम से अवॉइड और इनकी जगह आंद्रे रसल को आप अपनी टीम में पिक करें। Rinku Singh down the order आएंगे मोस्ट प्रोबेबली बैटिंग करने के लिए। नारायण जगदीशन का देखना पड़ेगा कि भैया वो ये मैच खेलते हैं या नहीं, और अगर खेलते हैं तो कौन से नंबर पे आते हैं बैटिंग करने के लिए। डेविड वीस ये एक डिफरेंशियल पिक साबित हो सकते हैं आज के मैच में अगर ये मैच खेल जाते हैं तो। सुनील नारायण को भी आप अपनी टीम में पिक करके चल सकते हैं। बात करें दोनों ही टीम्स के बॉलर्स की कि दोनों ही टीम्स की तरफ से किस बॉलर को आप अपनी टीम में पिक कर सकते हैं। punjab kings की टीम की तरफ से आप अर्शदीप सिंह, राहुल चहर, नथन एलिस और सैम करन, इन चार बॉलर्स को अपनी टीम में पिक करके चल सकते हैं। वहीं कोलकाता नाइट राइडर्स की अगर बात करें तो यहाँ से आप लोग की फर्ग्यूसन की जगह शार्दुल ठाकुर को प्रेफर करें, सुनील नारायण को पिक करके आप अपनी टीम में चल सकते हैं। वहीं तीसरे बॉलर यहाँ से हो जाते हैं भैया आंद्रे रसल। तो ये तो हो गई प्लेयर्स की बात। बात करें ओवरऑल ओड्स की तो यहाँ पे अभी बेट 365 की तरफ से punjab kings और कोलकाता नाइट राइडर्स दोनों ही टीम्स को नब्बे नब्बे पैसे पे फेवरेट रखा जा रहा है। नब्बे पैसे पे अगर हम विनिंग परसेंटेज कैलकुलेट करते हैं दोनों ही टीम्स की तो वो आती है भैया एग्जैक्टली बावन दशमलव छः तीन प्रतिशत। दोनों ही टीम्स के लिए ये पहला मैच होगा इस IPL सीज़न में। वहीं बात करें मैच विनर प्रेडिक्शन की तो भैया मुझे ऐसा लगता है कि ipl 2023 का ये सेकंड मैच punjab kings की टीम जीत सकती है। दोस्तों आपको क्या लगता है कौन सी टीम ये मैच जीत सकती है? आप अपना जवाब मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकती हैं। बात करें कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की तो भैया आप शिखर धवन को ट्राई कर सकते हैं, मैथ्यू शॉर्ट को ट्राई कर सकते हैं, वहीं सैम करन को भी ट्राई कर सकते हैं कैप्टनसी या फिर वाइस कैप्टनसी के लिहाज से। तो ये तो हो गई सेकंड मुकाबले की बात। वहीं अगर ipl 2023 के थर्ड मैच की बात करें जो कि खेला जाएगा भैया lucknow super giants versus delhi capitals के बीच, ये मैच खेला जाएगा आज शाम साढ़े सात बजे से लखनऊ के ही एकाना स्टेडियम में। जल्दी से बात कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को आप अपनी टीम में पिक करके चल सकते हैं इस मैच के अंदर और किस प्लेयर को कर सकते हैं आप अपनी टीम से अवॉइड।
बात करें lucknow super giants की तो यहाँ से आप भैया पिक करके चल सकते हैं के एल राहुल को, लेकिन उससे पहले नज़र डाल लेते हैं प्लेयर परफॉर्मेंस चार्ट की तरफ, जो कि हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है और अच्छे खासे नाम यहाँ पे हमें देखने को मिल जाते हैं, जो कि हमारे लिए काफ़ी अच्छी बात है। lucknow super giants की बात करें तो यहाँ से आप पिक कर सकते हैं भैया आवेश खान को, कृणाल पांड्या को, के एल राहुल को हर कोई अपनी टीम में पिक करेगा ही करेगा। मार्क वुड को आप अपनी टीम में पिक कर सकते हैं, काफ़ी तेज़ तर्रार बॉलर हैं ये इंग्लैंड के। मार्कस स्टोइनिस को भी आप अपनी टीम में पिक कर सकते हैं क्योंकि मेन ऑलराउंडर यही हैं। lucknow super giants की टीम की अगर बात करें, फिर यहाँ पे नाम आ जाता है भैया delhi capitals के प्लेयर्स का। यहाँ से आप अक्षर पटेल को पिक कर सकते हैं, डेविड वार्नर को ग्रैंड लीग के अंदर आप स्किप कर सकते हैं। खलील अहमद अगर आज का मैच खेल जाते हैं तो इनको आप अपनी टीम में पिक करके चल सकते हैं। कुलदीप यादव को आप पिक करके चल सकते हैं। वहीं मिचेल मार्श को आप प्रेफर करें in place of David Warner. Prithvi Shaw को भी आप कर सकते हैं भैया अपनी टीम से अवॉइड। तो ये तो हो गई ओवरऑल प्लेयर्स की बात। जल्दी से नज़र डाल लेते हैं बैट्समैन और बॉलर्स की तरफ। lucknow super giants की टीम की तरफ से आप के L Rahul, Marcus Stoinis, Nicholas Pooran, इन तीन प्लेयर्स को पिक करके चल सकते हैं। वहीं delhi capitals की अगर हम बात करें तो यहाँ से हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि भैया ग्रैंड लीग के अंदर आप डेविड वार्नर और पृथ्वी शॉ इन दोनों को स्किप कर सकते हैं अगर आप एक से ज़्यादा टीम बनाते हैं तो। मिचेल मार्श को आप प्रेफर करें उस केस के अंदर। फिलिप सॉल्ट का देखना पड़ेगा कि वो ये मैच खेलते हैं या नहीं। मनीष पांडे को आप अपनी टीम में पिक कर सकते हैं। रोवमैन पॉवेल, इनको भी आप अपनी टीम में पिक कर सकते हैं। वहीं अगर delhi capitals के ऑलराउंडर्स की बात करें तो अक्षर पटेल खेलेंगे ही खेलेंगे, इनको आप अपनी टीम में पिक करें। बात कर लेते हैं दोनों ही टीम्स के बॉलर्स की, तो यहाँ से आप आवेश खान, रवि बिश्नोई और मार्क वुड, इन तीन बॉलर्स को पिक कर सकते हैं lucknow super giants की टीम की तरफ से। वहीं बात करें delhi capitals की, तो delhi capitals की टीम की तरफ से आप भैया कुलदीप यादव, खलील अहमद और अक्षर पटेल, जो कि आपको ऑलराउंडर सेक्शन में मिल जाएंगे, इन तीन बॉलर्स में से अपने बॉलर्स पिक कर सकते हैं। बात करें ओवरऑल ओड्स की, तो अभी के लिए lucknow super giants को नॉन फेवरेट रखा जा रहा है, जबकि मैच उन्हीं के होम ग्राउंड में है। दो रुपये पे इनको नॉन फेवरेट रखा जा रहा है। वहीं delhi capitals की टीम को एक रुपये अस्सी पैसे पे फेवरेट रखा जा रहा है। एक रुपये अस्सी पैसे पे अगर हम विनिंग परसेंटेज कैलकुलेट करें delhi capitals की, तो वो आती है भैया एग्जैक्टली पचपन दशमलव पाँच पाँच प्रतिशत। वहीं दो रुपये के ऊपर अगर हम lucknow super giants की विनिंग परसेंटेज कैलकुलेट करें तो वो आती है एग्जैक्टली पचास प्रतिशत। बात करें मैच विनर प्रेडिक्शन की तो भैया मुझे ऐसा लगता है कि ipl 2023 का ये थर्ड मैच जो कि lucknow super giants versus delhi capitals के बीच खेला जाएगा, इस मैच के अंदर lucknow super giants की टीम जीत हासिल कर सकती है और आप अपनी dream11 team lucknow super giants के फेवर में बना के चल सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि सभी भाइयों के पास time to time accurate predictions पहुंचती रहें और सभी भाई dream11 में अच्छी खासी विनिंग कर पाएँ। एंड मेक श्योर कि अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ऑन रखें ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो आप फ्यूचर में स्किप ना कर पाएँ और मेरी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे।